फाइनली स्टूडेंट आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है। अगर आप IGNOU के जून 2024 टर्म एग्जाम में अपेयर होने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइनली IGNOU की ओर से Question Paper रिलीज कर दिए गए हैं आपके एग्जाम पॉइंट व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इससे आपको पेपर पैटर्न क्लियर आउट होगा। साथ ही साथ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि इस बार के एग्जामिनेशन में पास होने के लिए आपको कितने परसेंट नंबर लाने होंगे। इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। अगर आप IGNOU के एग्जामिनेशन में अपेयर होने वाले हैं 2024 के अंदर, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। सो वीडियो का एंड तक जरूर से देखें। साथ ही चैनल पहली बार आई हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाने तक लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आई स्टूडेंट बात करते हैं कि करके सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दें कि IGNOU ने Question Paper जारी कर दिए हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट व्यू से, बट उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप एग्जाम फॉर्म फिल कर दें। एग्जामिनेशन फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो 22 अप्रैल 2024 है, विदाउट एनी लेट फीस। तो अगर आप जून 2024 में अपेयर होने वाले हैं तो इस एग्जाम फॉर्म को जरूर से फिल कर दें। इसके अलावा एग्जामिनेशन में बैठने के लिए भाई असाइनमेंट सबमिट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो आप लोग अपने जो भी कोर्सेज में अपेयर होने वाले हैं उन सभी के नंबर ऑफ असाइनमेंट टाइम से सबमिट कर दें, जिसकी लास्ट डेट 30 अप्रैल 2024 है। उससे पहले आपको सभी जिन भी कोर्सेज के लिए आप अपेयर होने वाले हैं उनके असाइनमेंट सबमिट जरूर कर दें। अब आइए टॉपिक पे वापस आते हैं और बात करते हैं प्रीवियस ईयर Question Paper पर। हाल ही में IGNOU ने दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम में हुए जो Question Paper हैं वो जारी कर दिए हैं। साथ ही साथ जून 2023 के भी Question Paper आ चुके हैं। अब आपको एक हेल्प मिलने वाली है, इससे आपको पता लगेगा कि भाई Question Paper कैसा आएगा इस बार के टर्म एग्जाम में, और यकीन मानिए इससे आपकी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। आइए कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होंगी और क्या आपको करना है और इस बार के Passing Marks कैसे रहेंगे, साथ ही साथ आप लोग पास होने के लिए क्या पढ़ें जिससे आप इजीली अच्छे स्कोर भी क्रिएट कर लें। पहले Question Paper की बात करते हैं। ये Question Paper है बैचलर डिग्री का, बी एस सी जी का, B C S C D one thirty five का, जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब देखो ये पेपर अपने आप में खास है बिकॉज ये पेपर आपका दो सीट में होता है, दो अलग-अलग शीट में। अब जिन स्टूडेंट को ये नहीं पता उनका पेपर यहाँ पे ख़राब हो जाता है और सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा बैक लगने का और ये भी कारण है कि कई स्टूडेंट इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं करते, जिस वजह से आपकी बैकलॉग लग जाती है। और कई बार जो एग्जामिनर एग्जाम कंडक्ट कर रहे हैं ना, उनको भी पता नहीं होता कि इसमें दो शीट प्रोवाइड करनी है। एंड में पता लगता है कि यार इसमें दो शीट देनी थी और लास्ट में आपको देते हैं लास्ट मोमेंट में, जिससे आपके कहीं ना कहीं जो क्वेश्चन है वो छूट जाते हैं। तो आप लोगों को क्लियरली बता दूं कि भाई आपको स्टार्टिंग में ही दो शीट ले लेनी है, बिकॉज ये जो Question Paper है ना वो अलग-अलग शीट में होने वाला है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं attempt any five question from part one and any five question from part B on separate answer sheet, मतलब कि आपको दो आंसर शीट लेनी होती है। अगर आप एक ही में कर देते हैं तो आपका जो पेपर है वो रिजेक्ट हो जाता है और ये कारण बनता है कि इसमें बैकलॉग लगती है काफ़ी स्टूडेंट की।
तो जब आप एग्जाम दें तो इंस्ट्रक्शंस को ज़रूर से रीड आउट करें। ये इंस्ट्रक्शन सेम आपके कुछ और पेपर्स में भी हैं तो उनको भी आप ज़रूर से देख लें। ये तो एक पेपर रहा। और हाँ, इस पेपर में एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि अगर किसी स्टूडेंट को ये लगता है कि सर हम इंग्लिश में ना देकर हिंदी मीडियम में देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, इस पेपर में कोई इशू नहीं है। बेशक आपका मीडियम इंग्लिश मीडियम क्यों ना हो, या आप हिंदी मीडियम के छात्र हैं, आप इंग्लिश में पेपर देना चाहते हैं, आप दे सकते हैं, because ये पेपर आपका दोनों ही मीडियम में अवेलेबल है। और एक पॉइंट मैं यहाँ पे इसलिए बोलना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट इसी को लेकर पूछते हैं कि सर हमारा मीडियम हिंदी है, हम इंग्लिश मीडियम में पेपर देना चाहते हैं, या फिर हमारा मीडियम इंग्लिश है, हम हिंदी मीडियम में पेपर देना चाहते हैं, तो हम दे सकते हैं या फिर नहीं। तो देखो, आप पेपर दे सकते हैं, लेकिन उन्हीं पेपर्स का, उन्हीं सब्जेक्ट का जो पेपर आपके दोनों ही मीडियम में अवेलेबल होते हैं। अगर वो सिर्फ एक ही मीडियम में अवेलेबल है तो आप उसका पेपर किसी और माध्यम में नहीं दे सकते, यानी किसी और मीडियम में नहीं दे सकते। फॉर एग्जाम्पल के लिए ये बिगेई 182 का इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स का पेपर है। इसे अगर कोई स्टूडेंट कहे कि सर हम तो ट्रांसलेट करके हिंदी में दे दें, तो यार ये पेपर जब हिंदी में अवेलेबल ही नहीं है, ये इंग्लिश भाषा का पेपर है, तो आप हिंदी में दे ही नहीं सकते। तो ये चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है मीडियम चेंज करते वक्त। ये पेपर लैंग्वेज का पेपर है, that means आप इसे इसी लैंग्वेज में अटैम्प्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे ही हिंदी का पेपर है, हिंदी संप्रेक्षण का, इस पेपर को भी आप सिर्फ हिंदी में दे सकते हैं। कोई स्टूडेंट कहे कि सर हम ट्रांसलेट करके इंग्लिश में दे दें, पहली बात तो बहुत डिफिकल्टी हो जाएगी, ट्रांसलेट करेंगे आप काफ़ी चीज़ें होंगी और होगा भी नहीं। तो जो भाषा के पेपर होते हैं वो आप उसी भाषा में दे सकते हैं, बाकी जो अदर कोर्सेज होते हैं उनके पेपर आप दोनों ही में से किसी भी भाषा में दे सकते हैं। ओके, ऑल राइट, ये Question Paper आपका टू आवर्स का रहने वाला है, फोर क्रेडिट का कोर्स है, फिफ्टी मार्क्स का ये पेपर आने वाला है। इंस्ट्रक्शन यहाँ पे भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, जिसमें जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं कुल मिला के नौ क्वेश्चन आपके सामने हैं, इसमें से कोई भी पाँच क्वेश्चन करने हैं। अब कोई स्टूडेंट कहे कि सर हम पार्शली क्वेश्चंस को कर दें, पार्शली का मीनिंग क्या है कि आप छः क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दें या फिर सात क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दें, लेकिन दो क्वेश्चन आपने आधे आधे अटेम्प्ट किए, तो उससे यार आपकी मार्क्स ना डिक्रीज हो जाएंगे, because अगर आप इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग नहीं करें तो वो आपके जो क्वेश्चन है ना रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। सो इस बात का विशेष तौर पे ख्याल रखना है कि आपको इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग ही पेपर अटेम्प्ट करना होगा। ऑल राइट, इसके बाद में अनदर Question Paper की बात करते हैं। ये B G C one hundred one का Question Paper है, इंडियन क्लासिक लिटरेचर का। ये सिक्स ग्रेड का कोर्स है और ये पेपर आता है हंड्रेड मार्क्स का, और इसमें इंस्ट्रक्शन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है because ये जो पेपर है वो आपका सेक्शंस में डिवाइडेड है। टोटल थ्री सेक्शंस आपको इस पेपर में देखने को मिलते हैं और attempt questions from all the three section, means आपको तीनों ही सेक्शन से क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। सेक्शन ए की बात करें तो उसमें फोर क्वेश्चन, सेक्शन बी में से टू और सेक्शन सी में से कोई भी तीन क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। कुछ इस प्रकार का पेपर रहता है जो आप इजीली देख सकते हैं।
इसके बाद में मास्टर डिग्री की बात करें तो ये यहाँ पर हमारे पास में master degree programme in English का एमईजी का Question Paper है, M E G zero one weightage poetry का, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। सिक्स क्रेडिट का कोर्स है, अगेन थ्री आवर्स ड्यूरेशन और हंड्रेड मार्क्स का पेपर आने वाला है। इसमें आपको कोई भी पाँच क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं एंड क्वेश्चन नंबर वन जो आपका कंपलसरी रहने वाला है। इसके अलावा ऑल जो क्वेश्चंस हैं वो इक्वल वेटेज कैरी करते हैं, that means twenty marks का हर एक क्वेश्चन रहने वाला है। पहला क्वेश्चन कंपलसरी है, उसके बाद में आपके पास में चॉइसेस हैं, उसमें कोई भी क्वेश्चन आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। That means पहला क्वेश्चन हो गया, उसके बाद सेकंड क्वेश्चन से लेकर एट क्वेश्चन तक आपके पास चॉइस है, उनमें से कोई भी चार क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने होंगे। ऑल राइट, इसके बाद में हमारे पास में अनदर Question Paper है history of India B H I C one hundred one. इसका Question Paper की बात करें, अगेन सिक्स क्रेडिट का कोर्स है ये और जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो हंड्रेड है। और इसमें ना एक दिलचस्प बात यह है कि इसमें वर्ड लिमिट गिवन है और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है because word limit के अकॉर्डिंग आपको आंसर्स करेंगे तो यार नंबर अच्छे मिलते हैं। अगर आप वर्ड लिमिट का फॉलोअप नहीं करते that means आपके नंबर करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। फोर हंड्रेड वर्ड लिमिट यहाँ पे दे रखी है जो आपको अटैम्प्ट करनी है। ऑल राइट, इसके अलावा यहाँ पे कुछ पार्शियल इंस्ट्रक्शन और हैं कि यहाँ पे कम से कम एक सेक्शन से आप दो क्वेश्चन अटैम्प्ट करें और किसी एक क्वेश्चन से तीन, जो कि आपकी ओवरऑल पाँच क्वेश्चन हो जाएंगे। ऑल राइट, इसके बाद में B P, B P A C one hundred one का पेपर है। इसकी बात करें सिक्स क्रेडिट का कोर्स है, हंड्रेड मार्क्स मैक्सिमम है। सेम इंस्ट्रक्शन यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेंगे जो आपके B H I C one hundred one में थे। ऑल राइट स्टूडेंट, ये तो हो गई आपकी Question Paper की बात। यहाँ पे बात कर लेते हैं कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो कहाँ से करने हैं। आपको इस पोर्टल पे आना है IGNOU previous year Question Paper, जिसमें आपको दो हज़ार दस से लेकर दिसंबर दो हज़ार तेईस तक के सभी Question Paper मिल जाएंगे। और ये Question Paper आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because आपकी तैयारी को ये फुलफिल करने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, जिस भी सेक्शन पर आपके सामने कुछ ऐसा पोर्टल आएगा, उसमें आपको अपने स्कूल ऑफ प्रोग्राम को देखना है, उसके अकॉर्डिंग आपको असाइनमेंट जो Question Paper है सॉरी वो डाउनलोड करने होंगे। All right, Question Paper download हो गए, आपकी तैयारी हो गई। लेकिन यहाँ पे एक सवाल होता है कि मिनिमम नंबर कितने लाने हैं पास होने के लिए इस बार के एग्जामिनेशंस में। तो आइए एवोल्यूशन सिस्टम पे बात करते हैं जो IGNOU का रहने वाला है। देखिए IGNOU में जो मार्क्स लगते हैं वो आपके असाइनमेंट और थ्योरी के दोनों के ही होते हैं और ये दोनों ही मार्क्स अलग-अलग रहते हैं। That means आपको दोनों ही मिनिमम Passing Marks स्कोर करने होते हैं, दोनों के मिला के Passing Marks नहीं होते। ये सवाल काफ़ी बार रहता है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। अब देखिए जो आपकी ये टर्म एंड एग्जाम होते हैं वो सेवेंटी परसेंट वेटेज कैरी करते हैं, वहीं जो प्रैक्टिकल और टर्म एंड एग्जामिनेशंस हैं वो आपके थर्टी परसेंट वेटेज कैरी करते हैं। ऑल राइट, इसके अलावा यहाँ पे एक और दिलचस्प बात यह है कि ग्रेडिंग IGNOU में कुछ इस प्रकार से दी जाती है। अगर आपकी ई ग्रेड है that means आप फेल हो रहे हैं, डी ग्रेड एवरेज मानी जाती है और सी ग्रेड गुड मानी जाती है। वहीं बी ग्रेड है तो वेरी गुड है और ए ग्रेड है that means excellence है।
और वहीं अगर हम टेन पॉइंट्स की ग्रेडिंग सिस्टम की बात करें तो उसमें ओ ग्रेड मिलना यानी कि ओ लेटर अगर गिवन है तो टेन न्यूमेरिक ग्रेड है, 85 परसेंट से अबव माने जाएंगे या फिर 80 परसेंट। इसके बाद में ए प्लस है एक्सलेंट जो कि नाइन रहेगा और 75 से एटी के फाइव के बीच में रहने वाले हैं। ए ग्रेड वेरी गुड माना जाएगा जो कि एट से रहेगा, परसेंटेज में बात करें 65 से 75 के बीच में रहने वाली है। और बी प्लस ग्रेड जो है वो सेवन न्यूमेरिक ग्रेड है और परसेंटेज की बात करें तो 55 परसेंट से 65 के बीच में रहेगी। ये तो बेसिक चीज़ें हो गई, लेकिन Passing Marks की क्लियर कट बात करूँ तो अगर आपकी मार्क्स 35 परसेंट से लेस होंगे तो आप फेल हो रहे हैं बैचलर डिग्री के अंदर, और वहीं मास्टर डिग्री के स्टूडेंट है तो आपको कम से कम 40 नंबर स्कोर करने होंगे पास होने के लिए। साथ ही साथ डिप्लोमा सर्टिफिकेट जो भी बैचलर डिग्री के स्टूडेंट है उनको भी 40 परसेंट मिनिमम स्कोर करना होगा IGNOU के एग्जामिनेशन में पास होने के लिए। तो ये है आपकी ग्रेड सिस्टम जो मैंने क्लियर आउट किए हैं, यही आपके इस बार के जून 2024 टर्म एग्जाम में रहने वाले हैं। होप कि सारे पॉइंट आपको क्लियर आउट होएंगे। बाकी सभी टॉपिक वाइज वीडियोस हमारे चैनल पर हैं, तो अगर आपको कोई भी इश्यूज आते हैं तो उन वीडियोस को देख सकते हैं। बाकी आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें सभी स्टूडेंट के साथ में। साथ ही साथ कोई भी अन्य क्वेरी है कमेंट बॉक्स, इंस्टाग्राम पर डीएम करके या फिर कॉल फॉर के कॉल करके सवाल को कभी भी पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और अपडेट एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।